नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आचार्य chanakya ने जीवन के हर पहलू से संबंधित नीतियों का उल्लेख किया है। आचार्य chanakya की नीतियां प्राचीन समय में जितनी कारगर थी उतनी ही आज भी हैं, जिन पर अमल करके व्यक्ति खुशहाल जीवन यापन कर सकता है। दोस्तों, ये एक सामान्य सी बात है, हर व्यक्ति के जीवन में सफलता और असफलता का दौर चलता रहता है, लेकिन अगर आप आचार्य chanakya की नीतियों का पालन करेंगे या फिर अपने अंदर इन गुणों को पैदा करेंगे तो आप अपनी असफलता को यकीनन सफलता में बदल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको आचार्य chanakya द्वारा बताई गई तीन ऐसी बातों के बारे में बताएंगे जिनके मामले में अगर कोई इंसान बेशर्म बन जाए तो वो अपने जीवन में सफल हो सकता है। कौन सी हैं वो तीन बातें, आइए जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, उधार मांगते समय। दोस्तों, आचार्य chanakya बताते हैं, उधार किसी भी व्यक्ति के जीवन में एक बहुत बड़े ग्रहण की तरह होता है, क्योंकि एक बार उधार लेने के बाद यदि आप उसे चुकाने में सक्षम नहीं होते तो ये आपके लिए बड़ी समस्या बन जाता है। जैसा कि chanakya neeti में बताया गया है, यदि आपको धन की बेहद आवश्यकता हो तो ऐसी स्थिति में किसी से उधार मांगने में बिल्कुल भी शर्म ना करें। लेकिन यहाँ पर इसके साथ आचार्य chanakya ने यह भी बताया है, जिस तरह से आप अपनी जरूरत के वक्त उधार मांगते हैं, उसी तरह आपका बुरा वक्त खत्म होते ही समय से पैसा लौटा देना चाहिए। आपको बता दें, जीवन में बहुत सी परेशानियां आती रहती हैं और आमतौर पर ज़्यादातर समस्याओं का हल केवल पैसा होता है। इसलिए ये बताया गया है, यदि आप व्यापार करते हैं तो आपको कभी भी धन मांगने में शर्म नहीं करनी चाहिए, अन्यथा आप आने वाले जीवन में कभी भी तरक्की नहीं कर पाएंगे। नंबर दो, शिक्षा प्राप्त करते समय। दोस्तों, chanakya जी बताते हैं, जिस व्यक्ति ने अपने जीवन में शिक्षा प्राप्त करने में शर्म या लिहाज दिखाया वो हमेशा पीछे ही रहता है। chanakya के अनुसार ज्ञान प्राप्त करने में कभी भी किसी से शर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, कई बार देखा जाता है कि छात्र या फिर छात्रा शर्म की वजह से कोई बात समझ में ना आते हुए भी उसे पूछने से घबराते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा करने से उनकी बेइज्जती हो जाएगी।
आचार्य chanakya जी कहते हैं, जो इंसान शिक्षा प्राप्त करने में शर्माता है वो अपने जीवन में कभी अच्छा स्थान प्राप्त नहीं कर पाता। इसीलिए ज्ञान को प्राप्त करने में कभी भी शर्माना नहीं चाहिए। यदि कुछ समझ में ना आ रहा हो तो उसे तत्काल अपने शिक्षक से पूछ लेना चाहिए। नंबर तीन, भोजन करते समय। दोस्तों, नीति शास्त्र के महान ज्ञाता आचार्य chanakya ने अपने नीति ज्ञान में यह भी बताया है, जो इंसान भोजन करते समय लिहाज करता है यानी कि शर्म करता है, वो अपने संपूर्ण जीवन काल में कुछ बड़ा हासिल नहीं कर सकता। ऐसा बताया गया है। इस तरह का व्यवहार रखने वाला इंसान अपने जीवन में ज्यादातर दुख और संकटों में घिरा रहता है। दोस्तों, कहा जाता है जो इंसान खुद के भोजन के लिए इतना झिझकता है तो वो अपने साथ जुड़े अन्य लोगों के लिए भला क्या कर पाएगा। इसलिए कभी भी खाना खाते वक्त शर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, यही है सफलता पाने के रास्ते। इन तीन बातों में शर्म करना आपको असफल बना सकता है, इसलिए खुद अपनी सफलता के मार्ग को मत रोकिए। इन चीजों में बेशर्म बन जाइए, क्योंकि तभी आप सफल हो सकते हैं। आचार्य chanakya के अनुसार यही सफलता की कुंजी है जो समय रहते आपको अपने अंदर अपनानी चाहिए।